असलाम लेकुम जी वेलकम कर रहे हैं आपको डेली विल से आज हम जिस गाड़ी का ओनर व्यू लेके आएं वो हमारे पास है होंडा सिटी 2003 मोडल है यह टॉप अफ दा लाइन वेरियंट ओटोमेटिक फुली अगर हम इसके फ्रंट से बात करते हैं तो फ्रंट पर सबसे पहल हैं तो बिल्कुल सिंपल एक इंडिकेटर है और साथ में यह रिटक्टेबल मिरल्स है उसके इलावा लोय रिम है इसके जो होंडा के साथ ही आये थे इसके मोडल के साथ यूनीक मोडल हो गया है पहले जब आया था तब इसके काफी सेल थी अभी तो अभी भी कुछ लोग आइसको शोक से रख रहे हैं अगर बैक देखे हम इसमें बैक लाइटस है और उपर इसके ब्रेक्लाइट है नीचे वह इस लंसर है और प्सकी हालत नीचे से खराब होई हुए या बच्छों ने किये वाक बगारा कड़ी करके साइट से देखेंगे तुसाइट से वह हम द बेक लाइट से देखे हैं मारे पास ब्रेक लाइट्स है उसके लावा सिटी का ओंडा का लोगो है और सेंटर में लोगो यह भी और उपर इसके ब्रेक लेमप नीचे जलंसर है सिंपल गाड़ी की हालत थोड़ी सी पीछे से बंपर की खराब हुए है बच्छों ने खराब कि यह पर अलावा साइड से वहाई फ्यूल टैंक इसका आ गया और आगे वह जो इसका इंडिकेटर है ठीक हो गया है इसको अंदर से बात करें तो अंदर इसमें मियर के लिए बटन जाए इसलोक बटन इसका आ गया इसमें रिटेक्टेबल मिरर के लिए एड़ेस्मेंट के लिए लेफ्ट और राइट के लिए ये फ्यूल और गैस पे करने के लिए मीटर में इसके अगर देखें तो सबसे पहले सेंटर में इसके हमारे पास गेर शिफ्टर्स हैं गेर का बताते हैं जो गेर इंडिकेटर उसके लावा साइड पर आल्प मीटर है और स्पीड मीटर आगया बिल्कुल सिंपल क्योंकि पराणिया मॉडल है तो इसमें काफी अगया साइड बोक्स के लावा सीट इसकी जो है वह मैनुवल है अगर लग स्पेस इसका काफी अच्छा है मैनुवल एजस्मेंट के लिए सीट्स है इतर नीचे मारे पास यह फ्यूल गेज है और टंक के लिए लोक है ट्रंक की अगर हम बात करते हैं तो ट्रंक में भी मकी अगर हम इसके पीछे से बात करें लैक स्पेस की पीछे का लैक स्पेस भी काफी अच्छा है इसमें अजस्मेंट कर सकते हैं सीट की आगे करनी हो लेकिन इजीली बैठ सकते हैं सेंटर में इसके आम रेस के लिए और दो लोगों के लिए तो बहुत अच्छा है अगर थ इसके मिरर भी यह आटो है साइड में इसके स्पीकर है इसका अगर हम आपको इंजिन दिखाएं इंजिन में इसके लिए होंडा का इंजिन है 1.3 तेरा सो सिसी इंजिन इसका इसके इलावा यह थीक हो गया है मकि बैर्टरी के लिए है और यह फ्यूल बगारा के लिए है और यह फ्यूल बिखारा के लिए इन इसके अगर दियाए लिए क्या प्रिए यह भी चुराओ यh जो अग Łagang इसकी काफ़ी स्मूध है मेरे पास 3-4 साल से है तब मैंने 7.5 में ली थी है 7.5 लेकमा अब भी तो इसकी एड जो है वह 1.2 मिलियन 1.3 मिलियन तक भी लगी हुए है तो मुझे तो अलहम्दलल्ला इसने कभी तंग नहीं किया काफ़ी चल रही है अबरेज की अगर इसकी हम बात करते हैं तो इसकी जो फ्यूल एवरेज है वह क्रीबन कोई 17-18 दे जाती है मुझे लोंपे और सिटी में कोई 13-14 या 15 के नस्दीग पर राम से चला लें तो दे जाती है अच्छली यह मैं लहूर होता हूँ तो यह फिर गर में कड़ी रहती है मैं जब आता हूँ तो तो फिर यूज होती है यह इसके गेरशिफ्ट है सबसे पहले पार्किंग आ गया उसके बाद इसका यह रिवर्स आ गया है फिर D4 है उसके बाद D3 है और D2 है अगर कोई रोड बैसा आओ जंपी और D2 है अगर आपने कहीं उपर स्लाइडिंग गार है जिसे मर精 जाना है तो इसके लिए यूज करते यह इसके ड्पलब इंडिकेटर आपके स्के अलाब्स रगा इसजिक साहरिया तो यह इसका यह मेरे रेक निरे रेक्टेबल मेरे इसके यह टॉप अफ तर लाइन वेरियंट तब इसलिए इसमें मेरे जस्मेंट हो सकती तिरा रोस तो नहीं होते लेकिन अजस्मेंट यहां से आप कर सकते हैं मेरे जिना स्पीकर बगारा भी इसके इसमें हैं इसके डॉर्ज में बाकी ऐसे भी अच्छा है कि लोग भी दी हुई है इसका मीटर में है सबसे पहले गेर इंडिकेटर्स है उसके बाद फ्यूल गेज है फिर यह गाड़ी की हीट हीटप के लिए सुई है हीट पूल वाली जो उसके ला शोले की यह अने सब्गर में रहां कि तर कि अधर हैं साधा में द चकाले हैं कि यह तो कि यह हीट में पर्डाइब कारि टी्था दूप शाओइबिक धिर ने एविड़ साइड मिरर्स बहुत अटमाटिक है और एसी तो इसका मैनमल ही है जैसे आम ता और टेप चल रही थी लोगों ने करवाया हुगा इसमें चेंजिंग वेरा लगवाई है लेकिन मुझे उसे कभी ज़रूत नहीं पड़ी तुमीजा था फैमली के लिए रखी हुए है पस नॉर रखते हैं आप इसको आपको भी दोका नहीं दे कि तंग नहीं करती है मुझे तो अटलिस नहीं तंग किया इसने चाथ पांच साल से मेरे पास है अलहम दूलिल्ला बिल्कुल फ्यूल एवरेज की सब्सक्राइब करें लाइक करें वीडियो को और पैल आइकन का क्लिक करें ताकि आसी मजीर अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहें कैजिए अल्ला हाफीज